हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि 3D rendering और एनिमेशन जैसे वर्क के लिए कौन सा और कैसे सिस्टम को खरीदें। अगर आप एक नया सिस्टम परचेज करने की सोच रहे हैं जिसमें SketchUp, V-Ray, Lumion, Enscape, 3ds Max जैसे हैवी सॉफ्टवेयर जो हम आर्किटेक्चरल डिजाइनिंग के लिए यूज़ करते हैं वो एकदम स्मूथली चले, तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो यह वीडियो पूरी देखिए या तो फिर इसको यहीं से स्किप कर दीजिए, क्योंकि अधूरा नॉलेज हमेशा डेंजरस होता है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम बजट को डिसाइड कर लेते हैं। आपका मिनिमम बजट 70 से 80,000 तक होना चाहिए, इससे कम नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो बजट कैसे डिसाइड करना है? जितना ज़्यादा आपका बजट होगा उतना आपको परफॉर्मेंस भी ज़्यादा मिलेगा। ठीक है, परफॉर्मेंस ज़्यादा मिलेगा तो जो आपका rendering का जो टाइम लगेगा वो कम टाइम में render हो जाएगा, तो आपका टाइम बचेगा। ठीक है, जितना ज़्यादा टाइम बचेगा उतना आप ज़्यादा, टाइम is money, तो पैसे कमाओगे, राइट। तो इस तरह से आपको मैक्सिमम बजट, ज़्यादा से ज़्यादा बजट रखना है, राइट, एक पावरफुल सिस्टम को परचेस करने के लिए। अभी देखिए थोड़े से कुछ क्वेश्चंस है जो हम फिगर आउट करेंगे, उसको सॉल्व करेंगे। Question number one, which system is best, Mac Apple product और विंडोज फॉर 3D render? देखो, मैक बुक या एप्पल की जितनी भी प्रोडक्ट है वो 3D rendering के लिए नहीं है, राइट, वो अदर दूसरे ऑफिस वर्क के लिए है। तो मैक और जो एप्पल के जितने भी प्रोडक्ट है और जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो नहीं खरीदना है। हमें हमेशा विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम वाले जितने भी सिस्टम है वही परचेस करने चाहिए। अभी क्यों नहीं करने चाहिए, क्यों करने चाहिए मैक वाले नहीं करने चाहिए और विंडोज़ वाले करने चाहिए? देखो यहाँ पे मैंने डिफरेंस बताया। विंडोज़ वाले जो सिस्टम होते हैं उसमें हाई स्पेसिफिकेशन मिलता है, अच्छा खासा जीपीयू मिल जाता है, ग्राफिक्स कार्ड होता है। मैक में क्या होता है, लो स्पेसिफिकेशन रहता है, सीपीयू अच्छा रहता है लेकिन जीपीयू में इतना दम नहीं होता है उसके। इसलिए दूसरा है कि विंडोज़ वाले जितने भी सिस्टम होता है उसमें सारे फ्री वाले, क्रैक वाले वर्जन सॉफ्टवेयर सब चल जाता है, जबकि एप्पल में ऐसा नहीं होता, आपको सब कुछ परचेस करना होता है, कुछ कुछ रेयर केस में आपको क्रैक वर्जन मिलता है। उसके बाद जो विंडोज़ सिस्टम होता है वो उसमें स्पेसिफिकेशन ज़्यादा होता है तो परफॉर्मेंस भी ऑब्वियसली ज़्यादा देगा और rendering भी फास्ट करेगा। जबकि ये जो मैक एप्पल वाले जो सिस्टम है वो लो परफॉर्मेंस पे वर्क करेंगे तो rendering में काफ़ी टाइम लगा देगा। तो ये rendering के पर्पज़ के लिए भी। अभी देखो विंडोज़ सिस्टम में क्या आप अपनी तरह से पीसी बिल्ड कर सकते हो, राइट। जितना ज़्यादा आपको ग्राफिक्स कार्ड बढ़ाना है, मदरबोर्ड रखना है, वो आप सब चीज़ें कर सकते हो विंडोज़ के लिए। लेकिन आप वो चीज़ आप मैक के अंदर नहीं कर सकते, एप्पल के अंदर सिस्टम नहीं कर सकते, बिल्ड नहीं कर सकते हो। आपको बना बनाया मिलेगा, उस पर ही काम करना पड़ेगा। अभी यहाँ पे देखिए, ये जो मेन चीज़ यहाँ पे है कि देखो यहाँ पे विंडोज सिस्टम में आपके सारे rendering सॉफ्टवेयर चल जाते हैं, सपोर्ट करते हैं, लेकिन मैक या एप्पल के ऑपरेटिंग सिस्टम वाला कोई भी आप सिस्टम परचेस करते हो तो उसमें ल्यूमियन तो सपोर्ट नहीं करेगा। ऐसे और भी वो सॉफ्टवेयर है जो सपोर्ट नहीं करते हैं। देखो यहाँ पे अगर आप ल्यूमियन की ऑफिशियल वेबसाइट के अंदर चले जाते हैं तो यहाँ पे भी तो मैंने दिखाई है कि इम्पोर्टेंट्स में लिखा हुआ है using Lumion on Mac is not officially supported, ठीक है। ऑफिशियली उसका सपोर्ट भी नहीं है। आप चाहे तो उसकी वेबसाइट जो होती है, हर एक सॉफ्टवेयर की वेबसाइट होती है, उसमें लिखा होता है, इंफॉर्मेशन दिया होता है कि क्या रिकमेंडेड सिस्टम होना चाहिए, क्या स्पेसिफिकेशन होना चाहिए, ठीक है। जैसे यहाँ पे भी ल्यूमियन में भी है तो यहाँ पे साफ साफ दिखा है, देखो important using Lumion on Mac is not officially supported. और भी चीज़ें आप पढ़ सकते हैं, लेकिन मेन चीज़ तो यही है कि आपका ल्यूमियन इस पर सपोर्ट नहीं करेगा मैक के अंदर, राइट। या एप्पल का सिस्टम भूल के भी खरीदना नहीं है, ठीक है। चलिए आ जाते हैं अभी यहाँ पे भी दूसरा क्वेश्चन नंबर थ्री है, which system is best, normal और गेमिंग। देखो नॉर्मल जितने भी सिस्टम होते हैं उसमें क्या होता है, लो स्पेसिफिकेशन होता है ना, उसी वजह से उसको नॉर्मल बोलते हैं, ठीक है। और जो गेमिंग होता है, गेमिंग में क्या होता है, स्पेसिफिकेशन हाई स्पेसिफिकेशन होता है, ग्राफिक्स पैड भी ज़्यादा होता है, तो इसलिए इसको गेमिंग भी और ग्राफिक्स रिलेटेड वर्क के लिए ही होता है, ठीक है, जो गेमिंग पीसी होते हैं। तो हमेशा हमें हाई स्पेसिफिकेशन मतलब गेमिंग पीसी या गेमिंग सिस्टम ही परचेस करना चाहिए। क्यों यहाँ पे मैंने थोड़ा से डिफरेंस बताया कि गेमिंग सिस्टम होता है हाई स्पेसिफिकेशन होता है, इसमें लो होता है। गेमिंग सिस्टम होता है उसमें ग्राफिक्स कार्ड होता है, जीपीयू अवेलेबल होता है। जैसे कि नॉर्मल सिस्टम में ग्राफिक्स कार्ड नहीं होता, आ, होता है तो भी लो मॉडल का होता है, ठीक है, इतना पावरफुल नहीं होता। ये जो गेमिंग सिस्टम होता है वो एकदम हाई परफॉर्मेंस देते हैं, rendering भी फास्ट करते हैं, जस्ट जबकि लो परफॉर्मेंस सिस्टम होता है वो उतना कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं देते हैं, ठीक है। और गेमिंग सिस्टम का क्या होता है, स्पेसिफिकेशन जाता है तो सारे rendering सॉफ्टवेयर सपोर्ट करते हैं। तो नॉर्मल सिस्टम में क्या होता है कि इतना स्पेसिफिकेशन लो होता है तो कुछ सपोर्ट नहीं भी करते, ठीक है। Some software are not supported because of low specification. तो हमें गेमिंग सिस्टम परचेस करना चाहिए, ठीक है। गेमिंग सिस्टम मतलब कुछ नहीं, उसमें क्या होता है सारी स्पेसिफिकेशन जो होती है हाई होती है, वो थोड़े महंगे भी होते हैं क्योंकि स्पेसिफिकेशन ज़्यादा है इसलिए, और कुछ कंफ्यूजन होने की ज़रूरत है नहीं। तो देखिए ये सवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको कौन सा सिस्टम लेना चाहिए, लैपटॉप लेना चाहिए या डेस्कटॉप लेना चाहिए, ठीक है। देखिए ऑब्वियसली बात है आपको डेस्कटॉप या पीसी बिल्ड करना चाहिए। लैपटॉप अगर आपको पोर्टेबल चीज़ चाहिए तो ही लैपटॉप खरीदें, वरना डेस्कटॉप पीसी ही आप आ, मैं कंसिडर करूँगा। इसके मेन रीज़न ये है कि देखो जो डेस्कटॉप वाले सिस्टम होता है वो पावरफुल होता है लैपटॉप से, ओके। और डेस्कटॉप में क्या होता है, आप बिल्ड करते हो तो उसमें आप CPU, GPU, RAM, SSD, motherboard कोई भी कंपोनेंट्स आप चेंज या अपग्रेड कर सकते हो, जबकि लैपटॉप में ऐसा नहीं होता है, उसमें आप अपग्रेड नहीं कर सकते हो। उसमें आप या तो फिर रैम बढ़ा सकते हो या फिर स्टोरेज डिवाइस एसएसडी वगैरह थोड़ा कुछ लगा सकते हो, बाकी सीपीयू या जीपीयू आप अपग्रेड नहीं कर सकते लैपटॉप में, ठीक है। यहाँ पे डेस्कटॉप में क्या होता है, बड़ा डिब्बा होता है, ठीक है, और उसके जो कूलिंग सिस्टम होती है, एयर सर्कुलेशन होता है, वेंटिलेशन एकदम बढ़िया रहता है, तो उसमें हीटिंग इशू नहीं होता है, तो आपको परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छा मिलता है।
और लैपटॉप का जो कूलिंग सिस्टम होता है ना, वो डेस्कटॉप जितना अच्छा नहीं होता, ठीक है, क्योंकि वो सब कंजस्टेड एरिया में रखा होता है, सारा सर्किट वगैरह, मदरबोर्ड सब एक मदरबोर्ड में सब आ जाता है, है ना। काफ़ी छोटी स्पेस में उसने सारी चीज़ें बिठाई होती है, इसलिए उतना एयर सर्कुलेशन भी ज़्यादा नहीं होता। तो ये कूलिंग सिस्टम भी ये दूसरा एक रीज़न है। देखो जो डेस्कटॉप के अगर आप बिल्ड करते हो तो आपको कम प्राइस में पड़ेगा लैपटॉप के कंपैरिजन में, ओके। और लैपटॉप होते हैं थोड़े कॉस्टली होते हैं डेस्कटॉप के मुकाबले। देखो दो मेन इसका डिसएडवांटेज है डेस्कटॉप में कि वो पोर्टेबल नहीं है, आप पीसी को उठा के कहीं पे भी नहीं ले जा सकते बार बार, है ना। लेकिन लैपटॉप को आप अपने साथ रख सकते हो कहीं पे अगर जा रहे हो। देखो डेस्कटॉप आप खरीदिए, अगर आपको लैपटॉप का इतना ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, मतलब इतना पोर्टेबल डिवाइस की ज़रूरत नहीं है, तो आप डेस्कटॉप ही परचेस कीजिए। लेकिन आपको लैपटॉप ही चाहिए अगर आप एक स्टूडेंट है, ठीक है, आपको बाहर कहीं पे जाना पड़ता है, वहाँ पे भी वर्क रहता है, तो आप लैपटॉप खरीद सकते हैं। या फिर आप एक ऑफिस इस्टेब्लिश कर सक कर रहे हो, या फिर आप घर पे एज अ फ्रीलांस वर्क कर रहे हो, तो डेस्कटॉप आपके लिए बढ़िया रहेगा, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया है लैपटॉप और डेस्कटॉप में क्या अंतर होता है, ठीक है। और भी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो आपको जान लेना चाहिए कि डेस्कटॉप का सीपीयू और ग्राफिक्स कार्ड और लैपटॉप का सीपीयू ग्राफिक्स कार्ड दोनों अलग-अलग होता है, ठीक है, एक जैसा बिल्कुल नहीं होता है। तो यहाँ पे ऑफिशियली भी आप इसका इंफॉर्मेशन देख सकते हैं। Laptop and desktop CPUs are not the same while the processor of both this computer may come from the same company. मतलब कंपनी सेम होती है, इंटेल ही दोनों तरीके के प्रोसेसर बनाती है, या फिर राइजन हो गया तो भी दोनों तरीके के प्रोसेसर बनाते हैं। एक डेस्कटॉप के लिए होता है और एक लैपटॉप के लिए। डेस्कटॉप वाला सीपीयू लैपटॉप में नहीं चलेगा और लैपटॉप वाला सीपीयू डेस्कटॉप में, ये दोनों का ज़मीन आसमान का फ़र्क है, ठीक है। और यहाँ पे लिखा है कि जो डेस्कटॉप के सीपीयू होते हैं पावरफुल होते हैं लैपटॉप के कंपेरेटेबल। और ग्राफिक्स कार्ड में भी बिल्कुल सेम चीज़ है। क्या होता है कि लैपटॉप में कंजस्टेड एरिया होता है, इतना ज़्यादा जगह नहीं होता है, तो आप उसमें ज़्यादा पावरफुल वाले ग्राफिक्स कार्ड नहीं रख सकते, जबकि डेस्कटॉप में जो पावर होता है ग्राफिक्स कार्ड का वो बढ़िया रहता है, ठीक है। तो आप पढ़ सकते हैं। अभी आगे बढ़ते हैं, एक इम्पोर्टेंट नोटिस, अभी जो भी मैं डिस्कस करूँगा वो इस डेट के अकॉर्डिंग है, मतलब अभी जो आज का जो मेरा डेट है वो ट्वेंटी सिक्स अक्टूबर है, 2022 वाला साल है। तो देखिए क्या होता है कि इंटेल या राइजन होता है उसमें लेटेस्ट अपडेट आते रहते हैं, अच्छे अच्छे जनरेशन आते हैं और हर नया जनरेशन पिछले वाले से बेटर होता है। इसलिए आज के डेट के मुकाबले कर रहा हूँ। अगर ये वीडियो अगर आप एक दो साल के बाद देख रहे हो तो ये जो मैं सारी इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ वो आपको काम नहीं आएगी, ठीक है। लेकिन आप ये 2020 या 2023 में अभी देख रहे हो तो ये आपको काफ़ी इम्पोर्टेंट है, राइट। तो इसलिए मैंने डेट का थोड़ा सा नोटिस दिया है। चलिए आगे बढ़ते अभी कि AMD अच्छा है या इंटेल, दोनों कंपनी प्रोसेसर्स बनाती है, CPU बोलते हैं। तो देखिए इस पे क्या होता है, रेस लगी रहती है, कभी इंटेल आगे निकल जाता है, कभी राइजन निकल जाता है। अभी दो तीन दिन पहले ही इंटेल ने थर्ड थर्टीन्थ जनरेशन वाला प्रोसेसर लॉन्च किया है। तो थर्टीन्थ वाला जो प्रोसेसर है इंटेल का, उसने बीट कर दिया ये AMD Ryzen के जो सेवन थाउजेंड सीरीज़ वाला जेन फोर वाला जो प्रोसेसर है उससे बेटर है थर्टीन वाला जनरेशन, ठीक है। तो आपको प्रोसेसर कौन सा अच्छा कौन सा बुरा उसके लिए आप बेंच मार्क्स का यूज़ कर सकते हो। तो मैंने बेंच मार्क्स का यूज़ किया है। देखिए यहाँ पे हमेशा इंटेल ने ही बाजी मारी है। ये सारे डेस्कटॉप सीपीयू अगर बिल्ड कर रहे हो तो उसके लिए ये सारे प्रोसेसर है। लैपटॉप के लिए सीपीयू नहीं है, ठीक है। लैपटॉप के लिए सीपीयू मैं बाद में आपको दिखाता हूँ। अभी ये सारे जितने भी आपको सीपीयू दिख रहे हो डेस्कटॉप के लिए अगर पीसी बिल्ड करना चाहते हो तो, राइट। तो जो के सीरीज़ होती है वो के एफ सीरीज़ क्या अंतर होता है, हमेशा हमें के वाली सीरीज़ ही चूज़ करनी चाहिए और राइजन में एक्स वाली। क्यों ऐसा? देखिए यहाँ पे मैं बताता हूँ कि जो के वाले प्रोसेसिंग जो के होता है इस सफिक्स के अंदर, उसमें क्या होता है, ओवर क्लॉकिंग होता है। मतलब ये ओवर क्लॉक कर सकते हैं, टेम्परेचर घटा के उसको और ज़्यादा परफॉर्मेंस में ला सकते हैं। और के एफ मतलब क्या होता है, के एफ में ओवर क्लॉकिंग तो होता है, लेकिन ए इसमें जहाँ पे भी एफ आ गया, एफ मतलब उसमें जीपीयू नहीं होता है, मतलब इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स कार्ड नहीं होता है। अगर आप ये के एफ वाला प्रोसेसर लेते हो तो उसके लिए आपको ग्राफिक्स कार्ड अलग से डेडिकेटेड डालना पड़ेगा, ठीक है, तभी आपकी डिस्प्ले ऑन होगी, डिस्प्ले ड्राइवर नहीं होगे क्योंकि उसमें जीपीयू आता ही नहीं है। इसमें सिर्फ और सिर्फ आपका सीपीयू ही रहता है, इंटीग्रेटेड जीपीयू नहीं रहता है। लेकिन के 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 वाली सीरीज़ में क्या होता है, इंटीग्रेटेड जीपीयू भी मिलता है, यहाँ पे लिखा हुआ है। और बहुत सारे सफिक्स होते हैं, मतलब इंटेल कोर ये जो मॉडल नंबर होता है वो उसी से ही पता चल जाता है कि कौन सा प्रोसेसर अच्छा है कौन सा बुरा। तो मैं थोड़ा सफिक्स के बारे में दिखाता हूँ। ये देखिए, ये इंटेल की ऑफिशियल साइट है। मैं सारा जितना भी डेटा बता रहा हूँ ऑफिशियल साइट्स के अंदर ही दिखा रहा हूँ, ताकि कोई वेबसाइट कोई कोई वेबसाइट आपको मिसलीड कर सकती है, लेकिन ऑफिशियल जो साइट होती है वो एकदम परफेक्ट एक्यूरेट होती है। तो यहाँ पे बताया कि भाई इंटेल को जो होता है सबसे पहले ब्रांड नेम होता है, उसके बाद उसका मॉडिफायर आता है I seven, I three, I nine जो होता है। ये जो आगे के दो अंक होते हैं वो बताता है कौन सा जनरेशन है। ये एस के you numeric है, जितना ज़्यादा उतना अच्छा है। ये सफिक्स है।
अलग अलग सफिक्स है, जैसे कि मैं नीचे दिखाता हूँ। देखो ई होता है वो एम्बेडेड होता है, एफ होता है वो क्या होता है, उसमें ग्राफिक्स कार्ड नहीं होते इंटीग्रेटेड। एच मतलब हाई परफॉर्मेंस ऑप्टिमाइज्ड, ठीक है। ये सारे एच वाले जितने भी होते हैं लैपटॉप के लिए होते हैं, और के वाले अनलॉक। हमें डेस्कटॉप के लिए हमेशा के देखना है पीछे, ठीक है, के वाला ही यूज़ करने हैं, आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लड़ाना है, तो इनमें से कोई भी एक चूज़ कर लीजिए। और ये जितने भी आपको प्रोसेसर दिख रहे हैं उसकी जितनी भी प्राइस दिख रही है वो एम डी कंप्यूटर्स के अंदर है। देखो जब भी आप कुछ खरीदो तो हमेशा रिसर्च करो कौन सा प्राइस कौन सी साइट पे पड़ रहा है, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पे अमेज़ोन में कोई एक चीज़ दिखाता हूँ, जैसे इंटेल का ट्वेल्थ जनरेशन वाला है, सेवन हंड्रेड ट्वेल्व सेवन हंड्रेड वाला है प्रोसेसर, वो थर्टी नाइन थाउजेंड में पड़ रहा है। जबकि अगर मैं एम डी कंप्यूटर से मैं ख़रीदता हूँ, ये एम डी कंप्यूटर ट्रस्टेड साइट है, ठीक है। इसमें अगर आप चाहे तो यूट्यूब में थोड़ा सर्च कर सकते हैं एम डी कंप्यूटर्स के बारे में, ये काफ़ी पॉपुलर है, पीसी बिल्डर्स होते हैं यहीं से ऑर्डर करते हैं, क्योंकि इसमें काफ़ी चीप रेट है, काफ़ी सस्ता में पड़ता है, ठीक है। प्रोडक्ट भी सेम ही रहता है, ऐसा नहीं कि ये डुप्लीकेट माल देते हैं, प्रोडक्ट भी आपको सेम जो आपको अमेजोन में मिलता है वही प्रोडक्ट है सेम टू सेम, लेकिन यहाँ पे कम दाम है। देखो यहाँ पे बत्तीस हज़ार एक सौ निन्यानवे, थ्री थर्टी नाइन थाउजेंड। और फ्लिपकार्ट में भी देख लीजिए भाई, फ्लिपकार्ट भी काफ़ी ट्रस्टेड है। तो यहाँ पे भी देखो अमेज़ोन में थर्टी नाइन थाउजेंड है, यहाँ पे थर्टी टू थाउजेंड है, तो मतलब काफ़ी फ़र्क पड़ रहा है ना। तो ये थोड़ा सा आपको देख लेना है, ऑनलाइन अलग अलग वेबसाइट है, मैं तीन वेबसाइट ये रिकमेंडेड करता हूँ, अमेज़ोन, एम डी कंप्यूटर्स और फ्लिपकार्ट। इनमें से आप बेफिक्र होकर मंगा सकते हैं। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है, राइट। और मैंने थोड़ा सा रिसर्च भी किया है, ये देखिए जितने भी डेस्कटॉप प्रोसेसर है, जितने भी मॉडल्स होते हैं, अलग अलग कंपनी के अलग अलग मॉडल्स होते हैं, जैसे इंटेल और एम एम डी के अलग अलग मॉडल्स होते हैं, तो क्या प्राइस है, ठीक है। मैंने सारे प्राइस को कंपेयर किया है, बहुत सारे मैंने प्राइस निकाले, देख रहे हैं, और उसमें से जो बेस्ट प्राइस पे आपको मिलता है वो आपको ख़रीदना है, ठीक है। देखिए यहाँ पे आप सिनेबेंच आर ट्वेंटी थ्री जो मल्टी कोर्स के लिए हमें मल्टी कोर्स का ही काम होता है, तो जितना मार्क्स ज़्यादा उतना प्रोसेसर अच्छा। जैसे देखिए यहाँ पे देखिए आई नाइन का कितना है, थ्री थाउजेंड नाइन हंड्रेड है, छप्पन हज़ार में मिल रहा है। जबकि राइजन सेवन जो नाइन फिफ्टी एक्स है उसका बेंचमार्क अड़तीस हज़ार है, लेकिन उसका प्राइस देखिए कितना है, सिक्सटी सिक्स थाउजेंड है। इतना ज़्यादा प्राइस देने पर भी इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं मिलता है, तो हम क्यों ये खरीदें, हमें यही खरीदना चाहिए ना कि एफ वाला या के वाला सीरीज़। इसलिए जो जो आपके प्राइस के लिए बेस्ट है, देखो सारे थर्टीन जनरेशन वाले ना उसका स्कोर हमेशा ज़्यादा रहता है, देखिए।
भाई इसीलिए मैं बोल रहा हूँ जितना ज़्यादा लेटेस्ट जनरेशन आप लोगे, अगर फोर्टीन जनरेशन आ गया तो फोर्टीन जनरेशन का भी ये स्कोर पता लगा सकते हो, इससे ज़्यादा है और कम प्राइस में मिल रहा है, प्राइस भी फैक्टर देख लेना है। तो ज़्यादा अगर आपको दिमाग नहीं दौड़ाना है तो ये देख लीजिए, इनमें से ही कोई एक मंगा सकते हैं, ठीक है, आपके प्राइस के हिसाब से। इससे कम नहीं जाना है, ठीक है, कम से कम मिनिमम जो होता है नाइनटीन या ट्वेंटी थाउजेंड प्रोसेसर के लिए आपको बजट होना चाहिए। ये सिर्फ सीपीयू के लिए बारे में बात कर रहा हूँ। उसके बाद है देखिए यहाँ पे अगर आप कोई एक चूज़ करते हो थर्टीन जनरेशन का प्रोसेसर, तो उसके कंपेटिबल मदरबोर्ड भी होना चाहिए जो आपका कंपेटिबल हो। तो उसके लिए भी वेबसाइट है, इसका लिंक दिया मैंने, ये भी ऑफिशियल साइट है इंटेल का, राइट। तो Z seven ninety, Z six ninety जैसे मदरबोर्ड्स होते हैं, वो ही मदरबोर्ड आपको परचेस करने पड़ेंगे। कोई भी मदरबोर्ड उठा के उसमें आप लेटेस्ट जनरेशन का नहीं डाल सकते। तो उसके लिए यहाँ पे थोड़ी सी इंफॉर्मेशन है, जैसे यहाँ पे लिंक मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में, मेरी वेबसाइट में भी होगा। यहाँ पे देखिए डेस्कटॉप में क्लिक किया, यहाँ पे आपको सर्च करना है, जैसे मुझे ये परचेस करना है, ठीक है, i five one three six hundred K ये परचेस करना है, तो मुझे मदरबोर्ड कौन सा लगेगा, तो उसके लिए मुझे आई फाइव में जाना है। ये देखो सारे जनरेशन है, मुझे थर्टीन जनरेशन चूज़ कर लेना है। कौन सा है, one three six double zero K, one three six double zero K, ये वाला, ओके। और उसको आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है, ओके। देखो यहाँ इसके जितने भी सपोर्टेड मदरबोर्ड्स हो गए, ये बी सिक्स सिक्स जीरो वाले सारे सपोर्ट कर लेगा। तो इनमें से कोई एक मदरबोर्ड आप चूज़ कर सकते हो, इसके अलावा आप कोई मत चूज़ कीजिएगा वरना चलेगा नहीं, ठीक है। ये जितने भी यहाँ पे सारे सीरीज है, ठीक है, सब यहाँ पे इंफॉर्मेशन दी है। तो कौन सा मदरबोर्ड खरीदना है वो भी आपको ध्यान में रखना है। तो एक पीसी बिल्डिंग के ऊपर एक मैं अलग से डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा, राइट। और ऐसे ही आपको एनवीडिया खरीदना चाहिए, एएमडी, मैं आपको हाईली रिकमेंडेड करूंगा एनवीडिया खरीदो। क्यों? क्योंकि वो V-Ray को सपोर्ट करता है। एएमडी राइज, ये जो रेडन वाले जो ग्राफिक्स कार्ड होते हैं वो V-Ray को सपोर्ट नहीं करेगा, इसलिए आपको एनवीडिया कंपनी का ही ग्राफिक्स कार्ड खरीदना है, राइट। और कौन सा खरीदना है उसके भी मैंने प्राइस अच्छे खासे मैंने निकाल के रखे हैं, तो इनमें से कोई एक आप चूज़ कर सकते हो ग्राफिक्स कार्ड, ठीक है। ये सारे ग्राफिक्स कार्ड की लिस्ट है, इसका render स्कोर भी मैंने दिया हुआ है। आगे बढ़ते हैं, अभी देखिए लैपटॉप की बारी आती है तो लैपटॉप के अंदर आपको कौन सा प्रोसेसर चूज़ करना चाहिए, ये सारे स्कोर्स मैंने डायरेक्ट रख दिए हैं, ठीक है। तो अलग-अलग कंपनी के लैपटॉप आप मिलते हैं, Asus, Acer, ठीक है, सारी कंपनी बेस्ट है, बस आपको स्पेसिफिकेशन देना है, देखना है, जो ज़्यादा स्पेसिफिकेशन दे रहा है वो खरीद लीजिए, ठीक है। ये सारा डेटा है, यहाँ पे सारे स्कोर्स है। सबसे बढ़िया जो है वो ये है आई सेवन वाला, ये लैपटॉप के बारे में बात कर रहा हूँ। अभी लैपटॉप में क्या हुआ है, थर्टीन जनरेशन लॉन्च नहीं हुआ है, लैपटॉप के लिए नहीं लॉन्च हुआ है, सिर्फ डेस्कटॉप के लिए थर्टीन जनरेशन लॉन्च हुआ है, इसलिए यहाँ पे आपको थर्टीन्थ वाला सीरीज़ नहीं दिखेगा। अगर थर्टीन्थ वाला आ जाता है मार्केट में अवेलेबल है तो वो खरीद सकते हैं, लेकिन ये सारा इसका डेटा है, ठीक है, देख सकते हो। तो उसी तरह लैपटॉप के लिए ग्राफिक्स कार्ड भी देखो, इनमें से कोई एक ग्राफिक्स कार्ड होना चाहिए, ठीक है, कम से कम one six six zero T A होना चाहिए, थ्री जीरो फाइव जीरो होना चाहिए, ये आपका ग्राफिक्स कार्ड होना ही चाहिए, इतना एनवीडिया का है, इनमें से कोई एक होना चाहिए, ठीक है। और ग्राफिक्स कार्ड भी पता लग गया अभी। हाँ, वो थोड़ा सा वो भी देख लीजिए कि मिनिमम स्पेसिफिकेशन वाला कोई एक लैपटॉप जो होता है उसके बारे में बताता हूँ। सोलह जी बी रैम होना चाहिए। अगर सोलह जी बी नहीं है, आठ जी बी रैम है तो उसका एक एम्प्टी स्लॉट होना चाहिए ताकि आप आठ जी बी की रैम एक एक्स्ट्रा ऐड कर सको, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। सोलह जी बी नहीं है तो भी चलेगा, आठ जी बी है तो भी चलेगा, लेकिन एक एक्स्ट्रा एम्प्टी स्लॉट होना चाहिए रैम के लिए। Intel i seven i five आप ट्वेल्थ जनरेशन का कोई भी आप चूज़ कर लीजिए, या फिर Ryzen five hundred five eight hundred processor होगा तो भी चलेगा, ठीक है। तो ट्वेल्थ जनरेशन, और देखो पीछे में पीछे क्या देखना है, एच होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे देखिए मैंने सारे प्रोसेसर दिखाए हैं, तो जो एच वाले हो गए ना वो टॉप पे हो गए, दिख रहे हैं, एच होना चाहिए, प्रीफिक्स में एच होना चाहिए आपके लैपटॉप के पीछे। मैं दिखाता हूँ, एक एग्जांपल भी दिखाता हूँ। तो देखिए ये जो प्रो ये जो लैपटॉप है <clears throat> इसके पीछे देखिए ये रहा इंटेल का प्रोसेसर है, उसका मॉडल के पीछे देखिए सिक्स फाइव जीरो एच है, एच दिख रहा है, एच मतलब हाई परफॉर्मेंस, ठीक है। तो लैपटॉप में एच वाला ही चूज़ कीजिए, यू वाला मत कीजिएगा क्योंकि उसका आ, वो क्या होता है बैटरी सेविंग के लिए होता है, जबकि हमारा जो परफॉर्मेंस होता है वो बैटरी सेव नहीं करता। गेमिंग लैपटॉप आपको पावर सेविंग इतना नहीं देगा, बैटरी लाइफ इतना ज़्यादा नहीं होता है उनका, लेकिन ये जो आपको है ना पावर भर भर के देगा। तो ये चीज़ें थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। देखो अभी just great India festival off हो गया था, वरना ये वन थाउजेंड मतलब डेढ़ लाख में पड़ रहा था, लेकिन ये ऑफर ख़त्म हो गया तो ये देखो सिक्सटी फोर थाउजेंड मतलब चौदह हज़ार बढ़ गया, तो ये सेल चला गया। तो ऐसा अगर आप सेल देख के परचेस करते हो तो अच्छा है, अच्छी बात है, चौदह हज़ार का फ़र्क पड़ता है अगर आपने पहले ख़रीदते तो।
तो ऐसा कोई अगर अमेज़ोन या वगैरह में सेल आता है तो सेल देख के ऑनलाइन परचेस कर सकते हो। ऑनलाइन परचेस करने में कोई बुराई नहीं है। मैंने अपना जो वन लाख का एक लैपटॉप परचेस किया था, ऑनलाइन ही खरीदा था अमेज़ोन से। नहीं पसंद आता तो आप रिटर्न भी कर सकते हो, कोई इशू नहीं है, ठीक है। आंख बंद करके आप भरोसा कर सकते हो अमेज़ोन पे। और हाँ, ये दो लैपटॉप मैंने मिनिमम है, मतलब मिनिमम आपका सेवेंटी फाइव से नाइन्टी थाउजेंड का बजट है, तो ये मैंने दिखाया इतना होना चाहिए। ये ग्राफिक्स कार्ड होना चाहिए, एन वी एम ई का एस एस डी होना चाहिए, दो सौ चालीस या पाँच सौ जी बी चलेगा। और मेन चीज़ है कूलिंग सिस्टम। देखो ऐसा हनी कॉम वाला डिज़ाइन होगा ना तो ये मत खरीदिए। इसमें देखिए जो मैं लास्ट में दिखाता हूँ, ऐसा परचेस करना चाहिए। इसमें नीचे वेंटिलेशन अच्छा होना चाहिए। इसमें क्या छोटी छोटी बारी रखी होती है, बाकी का एरिया पैक होता है, तो इतना ज़्यादा आपका जो एयर है वो बाहर नहीं जा पाता, तो हीटिंग इशू होता है। तो ऐसा डिज़ाइन नहीं खरीदना। लैपटॉप को पलट के देख लेना है कि उसका जो कूलिंग सिस्टम है अच्छा इस तरह से होना चाहिए, जाली ज़्यादा होनी चाहिए, स्पेस मतलब गैप होल्स ज़्यादा होना चाहिए, राइट। ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखनी है। और रिकमेंडेड में देखिए सोलह से बत्तीस G B D D R four RAM होना चाहिए, Intel i seven twelve seven hundred या ट्वेल्व एट हंड्रेड होना चाहिए, ठीक है। जो आर टी एक्स से थ्री जीरो थ्री जीरो सेवन ये ग्राफिक्स कार्ड होने चाहिए, ठीक है। ये मैंने स्पेसिफिकेशन दे के रखे हैं और दो लिंक भी दिए और भी लिंक्स है वो आपको नीचे प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर एक बार देख लीजिए, उसमें मेरा वेबसाइट होगा, उसमें आपको सारा इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर अगर आपको ये वीडियो सही में यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए।